हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे SUNE versus JSK, यानी कि जो आपको मैच देखने को मिलेगा सनराइजर्स ईस्टर्न केप और जोबर्ग सुपर किंग्स में। मज़ेदार मैच होने वाला है क्योंकि ये sa20 का पहला मैच है, फर्स्ट मैच आ गया है दोस्तों। एक तरफ भिड़ेंगे एडन मार्करम के सनराइज ईस्टर्न केप, दूसरी तरफ Joburg Super Kings Faf du Plessis के। तो दोस्तों ये जो मैच है उससे पहले आपको बता दूं, इसका फाइनल अपडेट आपको कोशिश करूंगा टेलीग्राम पे जरूर मिल जाए, वहां पे ही सारे अपडेट्स आते हैं, तो मैं आपको कहूंगा आप टेलीग्राम पे ज़रूर ज्वाइन हो जाए और वहां पे इस मैच की अपडेट आपको मिल जाएगी। और आपने यूट्यूब पे अगर हमें सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें, सब्सक्राइब करने के बाद घंटी ज़रूर दबाएं, इससे होगा ये कि आपको मेरी सब वीडियो नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। दोस्तों ये मैच खेला जाएगा सेंट जॉर्ज पार्क में। यहाँ पे आपको बता दूं बहुत बढ़िया रन बन जाते हैं। आपको अगर याद हो पिछला मैच इंडिया का जो अभी एक महीने पहले ही खेला गया साउथ अफ्रीका से, काफ़ी अच्छे रन बने थे और चेज कर लिया था साउथ अफ्रीका ने। बारिश आई थी मैच में लेकिन रन चेज हो गए थे। लेकिन इस वेन्यू पे लास्ट ईयर sa20 में स्पिनर्स भी काफ़ी गेम में आए थे, ये भी चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ओवरऑल पहला मैच है, अपने प्लेयर्स को बैक करो, मैं आपको ये ज़्यादा सजेस्ट करूंगा। बाकी ऑफिशियल जो पिच रिपोर्ट है वो मैं आपको शेयर कर दूंगा टेलीग्राम में। अब मैं आगे बढ़ना चाहूँगा, मैचेस में आपको दिखाना चाहूँगा। 12 दिसंबर 2023 को लगभग एक महीने पहले यहाँ पे मैच हुआ है इंडिया साउथ अफ्रीका का। इंडिया ने 180 लगाए थे, साउथ अफ्रीका ने एक जो कि मैच डीएलएस मेथड से डिसाइड हुआ था। डीएलएस यानी कि डकवर्थ लुईस स्टर्न मेथड, बारिश से साउथ अफ्रीका को विजयी घोषित किया था। उनको 15 ओवर में लगभग 150 का टारगेट मिला था बारिश की वजह से। बारह में या बारह में से आठ विकेटें फास्ट, तीन स्पिन, एक रन आउट। तो ये मोस्ट रिसेंट मैच है जिसमें विकेट थोड़ी अलग गई थी, जहां फास्टर्स को हेल्प मिली थी और रन्स को। लेकिन लास्ट ईयर की sa20 में यहाँ स्कोरिंग कम हुई। यहाँ एक इनिंग्स में सनराइजर्स ने बहुत अच्छा स्कोर किया, लेकिन डरबन को सिर्फ 86 पर रोका और अगला मैच भी लो स्कोरिंग। तो पिछले साल की sa20 की कहानी थोड़ी अलग रही है, जहां पे स्पिनर्स का काफ़ी यहाँ पे आप कह सकते हो काम था। यहाँ बारह में से नौ विकेट स्पिन को, यहाँ बारह में से पाँच, यहाँ पंद्रह में से सात, जबकि फास्ट को केवल छः। इसी रीजंस की वजह से आपको थोड़ी सी विकेट ज़्यादा देखने को मिल रही है स्पिनर्स की। 51 में तेईस फास्ट, चौबीस स्पिन और चार रनआउट आपको देखने को दोस्तों मिल रहे हैं। दोस्तों दोनों टीम्स आपस में तीन मैच खेली है, जिसमें से सनराइजर्स केवल एक जीती है और दो जीती है जोबर्ग सुपर किंग। इत्तेफाक की बात है, लेकिन वही सनराइज ईस्टर्न के फाइनल में जीती थी और बेस्ट टीम बनी थी टूर्नामेंट की, यानी विजेता बनी थी। लास्ट हेड टू हेड जो है आपको बता दूं नौ फेब 2023 को हुआ था। सनराइजर्स ईस्टर्न केप ने 213 कर जोबर्ग सुपर किंग को 199 पे रोका था। मैच के हीरो रहे थे कप्तान मार्करम जिन्होंने 100 मारी थी, जोनाथन हरमन जिन्होंने 48, क्रिश्चियन स्टब्स 20, यानसन ने 6 नबाद किए थे, एक विकेट भी निकाला था, ओटनील बार्टमैन एक विकेट। दूसरी तरफ Reeza Hendricks 96, Romario Shepherd 38 not out, Ferreira 20 और लिजार्ड विलियम्स ने चार विकेट। जबकि जो इससे पिछला हेड टू हेड था उसमें फाफ डु प्लेसी के 92 आए थे, रीजा के 40, गेरेड कोएट्जी की दो विकेट आई थी, शेफर्ड की दो विकेट आई थी, सिमंड्स की तीन विकेट आई थी, काइल सिमंड्स की, बवूमा के पचास, मार्करम चौंतीस और दो विकेट, यानसन एक विकेट। तो मार्करम का परफॉर्मेंस हेड टू हेड में अच्छा आ रहा है। अगर अभी भी क्लियर नहीं हुआ पिछले दो मैच देख के तो आइए तीनों मैच की समरी देखते हैं। हेंड्रिक्स ने तीन मैच में 142 किए हैं जोबर्ग सुपर किंग्स के लिए जब खेले हैं वो सनराइजर्स के सामने। मार्करम ने तीन मैच 139 रन, एक शतक भी है और मार्करम के पास विकेट्स भी हैं तीन मैच में दो। फाफ डुप्लेसी तीन मैच एक सौ उनतीस रन, हरमैन तीन मैच छप्पन, प्लोए ने यहाँ फिफ्टी टू किए थे, रोजिंगटन forty seven, Shepherd forty seven, Stubbs तीन मैच में उनतीस विकेट्स, कोएट्जी तीन मैच में छः, फेंसीगो एक मैच में चार, एरन फेंसीगो एक ही मैच खेले थे, चार विकेट लगे गए थे, लिजार्ड एक मैच चार, रोमारियो तीन मैच तीन, यानसन तीन मैच दो, ओटनील बार्टमैन एक मैच एक विकेट। दोस्तों रिसेंट फॉर्म, दोस्तों रिसेंट फॉर्म बहुत जरूरी चीज़ होती है स्पेशली टी ट्वेंटी क्रिकेट में। तो रिसेंट फॉर्म के अकॉर्डिंग अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान दोगे तो आपको दोस्तों कुछ कॉमन चीज़ें देखने को मिलेंगी जिसमें मैं आपको दिखाना चाहूँगा। रोजिंगटन थोड़ी अच्छी फॉर्म में आ रहे हैं, प्रैक्टिस मैच में भी उनतीस के करीब रन लगाए हैं, बढ़िया प्लेयर हैं लेकिन थोड़े से धाकड़ खेलने वाले हैं, मारेंगे तो बहुत वरना जल्दी भी आउट हो जाते हैं, रनिंग बिटवीन द विकेट कम करते हैं, शॉट ज़्यादा मारते हैं। स्टब्स का फॉर्म कुछ खास नहीं रहा, हालांकि is one of the most expensive players in S A twenty. Malan का भी एक ही अच्छा हाफ सेंचुरी आया, हो सकता है ओपनिंग करते दिखें आपको, हो सकता है वन डाउन पे भी दिख सकते हैं। टेम्बा बवूमा का एक हाफ सेंचुरी आया टी ट्वेंटी में, टॉम एबेल का फॉर्म अच्छा है। देन जॉन देन हरमैन या इवन जॉनथन हरमैन, इनका बहुत बढ़िया अच्छा रिकॉर्ड है। इनका अगर आप देखोगे 48 भी आया, 59 भी आया, 43 भी आया। हालांकि आपको बता दूं यंग है लेकिन काम अच्छा कर रहे हैं। इसके अलावा आपको जो फॉर्म देखनी है उसमें बॉलिंग में अच्छी फॉर्म है सेलेब सकेला की, आप देखोगे तीन विकेट, दो विकेट, एक, तीन विकेट, कहीं ना कहीं अच्छी फॉर्म अगर बात करूं तो ओटनील बार्टमैन की कम नहीं है, दो एक दो तीन दो दो विकेट काम में आ रहे हैं। देन इनके पास काफ़ी यंग प्लेयर्स भी है जिनकी हम आगे टीम सेलेक्ट करते हुए बात करेंगे, लेकिन अभी मुझे इनकी जो लाइनअप दिख रही है कुछ ऐसी दिख रही है। इनके ओवरसीज प्लेयर में मुझे लगता है आपको एडम रोजिंगटन खेलते दिखेंगे, डेविड मलान खेलते दिखेंगे, अच्छे प्लेयर्स हैं। देन इनके पास दोस्तों ऑप्शंस में लियाम डॉसन भी रहेंगे और डैनी वोराल भी, ऑस्ट्रेलिया के पेसर। तो ये मुझे लगता है इनके होने वाले हैं चार ओवरसीज प्लेयर। अब टीम चाहे तो तेम्बा बवूमा को बिठाकर किसी एक यंग प्लेयर को भी खिला सकती है और उससे होगा क्या, फिर मलान और रिजिंगटन को ओपनिंग भी करवाई जा सकती है, एक अच्छा left hand right hand player बनाया जा सकता है। अब ये टीम के ऊपर है कि टीम क्या डिसीजन लेती है, लेकिन ऑप्शन जरूर रहेगा टीम के पास। तो यानी कि इनके पास बॉलिंग ऑप्शन कितने हैं फिलहाल, Liam Dawson, Harmer, Worrell, Baartman, Marco Jansen और ज़रूरत पड़ने पे एडन मार्करम कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। ठीक है, इवन स्टब्स कंट्रीब्यूट कर सकते हैं बट वो बॉलिंग थोड़ी कम करते हैं। अब यहाँ पे बात करूँ तो इनके स्टैट्स देखते हैं दोस्तों सबके। एडम जोरिंगटन बहुत आप कह सकते हो ताबड़तोड़ खिलाड़ी हैं, लेकिन ये ऐसे हैं जो जल्दी आउट होने का रिस्क हमेशा जिन पे रहता है। एक सौ इक्यावन मैच में उनतीस सौ रन है और सत्रह हाफ सेंचुरी है। स्टब्स का भी आप रिकॉर्ड देखेंगे चौबीस की एवरेज है, प्लेयर जरूर अच्छे हैं। थर्टी थ्री की एवरेज मलान की स्टैंड आउट करती है, इस सब प्लेयर्स में आपको हाईएस्ट दिखेगी एवरेज। डन टॉम अबेल की थर्टी वन की स्टैंड आउट करती है। सेरेल एरवी ने प्रैक्टिस मैच में इफ आई एम राइट काफ़ी अच्छा खेला था, उन मतलब पारी ठीक ठाक खेली थी, हालांकि बड़ी पारी नहीं खेल पाए थे बहुत।
देन यहाँ पे पैट क्रूगर है, 25 की एवरेज है, और स्वेनपुल, बायर स्वेनपुल आए हैं दोस्तों, अच्छे ऑलराउंडर, 11 मैच में 101 रन, लेकिन एवरेज 25 है, ध्यान रखना। अभी मैं सब बताऊंगा इनके बारे में, यंग प्लेयर्स के बारे में जो हम टीम सेलेक्ट करेंगे अच्छे से डिस्कस करेंगे। बॉलिंग में हार्मर है 167 मैच 151 विकेटें, बार्टमैन ने अच्छी विकेटें निकाली है 51 में 68, वोरेल 76 में 65, बाकियों का आप रीड कर सकते हैं। लास्ट ईयर इनके हीरोज कौन थे? कप्तान मार्करम, 12 मैच में तीन सौ छियासठ रन, तो भाई हीरो तो अपने आप हो गए। इसके अलावा रोजिंगटन ने 10 मैच 346, दो हाफ सेंचुरी थी, स्टब्स 12 मैच 190, बाकियों का स्कोर जरूर कम रहा था, लेकिन एवरेज देखोगे तो यानसेन अच्छी एवरेज से खेले थे, यानी कि लोअर ऑर्डर में कंट्रीब्यूट कर रहे थे। बार्टमैन 7 मैच 12 विकेट, मार्करम 12 में 11, यानसेन 12 में 8 विकेट दोस्तों, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे थे ऑन रेगुलर बेसिस। देन दोस्तों अब हम बात करते हैं जोबर्ग सुपर किंग्स की। तो इनकी टीम में दोस्तों रोनन हेरमन है जो इनके one of the wicket keeper है, लेकिन मुझे लगता है इनके लिए विकेट कीपिंग कोई और ही करके जाएगा जो विकेट कीपिंग सेक्शन में गिवन भी नहीं। वो बात करने से पहले ये बताना चाहूँगा, फॉर्म वाइज अगर आप देखेंगे फाफ डु प्लेसी का फॉर्म अच्छा है, 57, 46, 28, 71, 55, 65, ठीक है। देन रीजा हेंड्रिक्स का फॉर्म अच्छा है, तो इनके ओपनिंग प्लेयर फाफ और रीजा फॉर्म में आ रहे हैं। देन मोइन अली हैं जो कि अगेन इनके one of the important players में रहेंगे। डेविड वीस का डिसेंट सा ही फॉर्म है, अगर किसी की फॉर्म तगड़ी है बॉलिंग में वो है गेरल्ड कोएट्जी, बहुत बढ़िया खेलते हैं, ताबड़तोड़ बॉलर हैं, लोअर ऑर्डर में हिट भी करते हैं। एरन फेंजी को पिछले 3 मैच में 2 बार 4 विकेट लेके आए हैं। Tahir is always among wickets, experience बोलता है। प्रैक्टिस मैच में, वार्म अप मैच में जहीर खान ने 3 विकेट निकाली, वैसे भी फॉर्म अच्छा है। तो इनके स्पिनर्स बहुत बढ़िया हैं दोस्तों। तो जोबर्ग सुपर किंग्स के स्पिनर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, ये चीज़ आपको देख के समझ के चलनी होगी। देन काइल सिमंड्स भी हैं एक और अच्छे स्पिनर, ये भी पिछले 2 मैच में 3-3 विकेट निकाले हैं। और अगर इस विकेट पे दोस्तों स्पिन रहता है तो जोबर्ग सुपर किंग को काफ़ी एडवांटेज भी मिल जाएगा। यहाँ मैं अगर इनकी लाइनअप पे आऊँ, इनकी लाइनअप काफ़ी अच्छी है। फाफ डु प्लेसी और रीजा हेंड्रिक्स इनके लिए ओपनिंग करेंगे, दोनों अच्छे प्लेयर्स हैं। देन मोइन अली भी हो सकते हैं, लुइस डिप्लॉय भी हो सकते हैं, डिपेंड करता है कि इनको कहाँ खिलाया जाए। देन यहाँ पे डोनोवन फरेरिया है, डोनोवन फरेरिया के बाद आपको यहाँ डेविड वीज देखेंगे, रोमारियो शेफर्ड दिखेंगे, Gerald Coetzee, Nandre Burger, Lizaad Williams और इमरान ताहिर। इनकी बॉलिंग काफ़ी अच्छी है। नैंड्रे बर्गर अभी रिसेंटली साउथ अफ्रीका से खेल रहे हैं, गेरल्ड कोएट्जी को हम सब जानते हैं, आईपीएल में भी आ गए हैं। तो काफ़ी बढ़िया टीम, सॉलिड टीम आपको देखने को मिल रही है। अब दोस्तों जरा इनके स्टैट्स देखते हैं तो यंग प्लेयर ज़रूर है इनकी टीम में, लेकिन कुछ एक्सपीरियंस प्लेयर्स भी हैं, जैसे फाफ रीजा, इनकी एवरेज से ही आपको अंदाज़ा लग जाएगा कितने कंसिस्टेंट खिलाड़ी है। वेन मार्टसन ओवरसीज प्लेयर्स में इनकी भी 31 की एवरेज है। लुइस डिप्लॉय अपकमिंग प्लेयर हैं, बहुत बढ़िया, लास्ट ईयर अच्छा भी खेले थे, 30 की एवरेज है। डोनोवन फेरेरिया की 31 की एवरेज है, जबकि फिनिशिंग का रोल करते हैं, कुछ कुछ ऑफ ब्रेक भी करते हैं। और मजे की बात पता है क्या है, विकेट कीपिंग शायद यही करके जाएं आज आपके लिए। देन नए प्लेयर ऐड हुए हैं गैलियम, 34 मैच चार सौ सैंतीस रन, 27 एवरेज है, 25 विकेट। मैंने इनका स्टैट्स ना स्पेशली बताया, गैलियम में हो सकता है कोई बात हो तभी बताया, याद रखना, अभी जब टीम सेलेक्ट करेंगे और बताऊंगा। इमरान ताहिर 391 मैच में 487 विकेट है दोस्तों, यहाँ पे भी आपको ध्यान रखना है इस चीज़ का कि बहुत एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं टी ट्वेंटी क्रिकेट में। जाहिर 96 में 106, फेंजीको 189 मैच 180 विकेट्स। इसके अलावा लिजार्ड है 65 में 84 विकेट है।
सैम कुक की सत्तर में छिहत्तर विकेट है, कोएट्जी फोर्टी टू में सिक्सटी, मेरे फेवरेट बॉलर हैं। नैंद्रे बर्गर फोर्टी फोर में फिफ्टी टू, काइल समंड्स तेईस में छब्बीस विकेट है दोस्तों। तो ये सब प्लेयर्स के स्टैट्स आपको पता होने चाहिए। वहीं अगर मैं इनके लास्ट ईयर के हीरोज़ की बात करूं दोस्तों तो Faf du Plessis top scorer थे, लुइस डिप्लॉय अच्छे खेले थे, दो हाफ सेंचुरीज भी थी। रीजा हेंड्रिक्स ने ग्यारह मैच टू थर्टी नाइन, केवल एक हाफ सेंचुरी। फेरेरिया एक सौ चौंसठ, शेफर्ड एक सौ सत्रह, फेंजीको थोड़े से रन लगाए थे बट उनको बॉलर के तौर पे देखो। कोएट्जी नौ मैच सत्रह विकेट, फेंजीको छः मैच दस, शेफर्ड ग्यारह मैच आठ, सिमंड्स तीन मैच छः, लिजार्ड तीन मैच पाँच, डोनोवन फेरेरिया ग्यारह मैच तीन, नाइंद्रे बर्गर पाँच मैच दो विकेट। लास्ट टाइम अच्छा नहीं था लेकिन आईपीएल में भी आ गए राजस्थान रॉयल्स की टीम में। अब यहाँ दोस्तों हम देख रहे हैं सनराइजर्स के batters versus Joburg Super Kings के बॉलर्स, ठीक है। तो ये मैचअप्स का ध्यान रखना। एडम रोजिंगटन, लिजार्ड विलियम्स और फेंजीको के आगे शिकार हुए हैं, तेम्बा बवुमा लिजार्ड विलियम्स के आगे, even Aiden Markram Lizaad Williams के आगे एक बार, रोमारियो के आगे दो बार। तो अभी तक लिजार्ड विलियम्स का नाम अच्छा देखने को मिल रहा है। जॉर्डन हरमन कैरल्ड कोएट्जी के आगे नहीं टिक पाए हैं ज़्यादा, आठ गेंद में दो बार आउट हुए हैं। ट्रिस्टन स्टब्स लिजार्ड विलियम्स के आगे एक बार, फेंजीको के आगे एक बार। ये लिजार्ड विलियम्स ने काफ़ी विकेटें निकाली हैं। डेविड मलान इमरान तहीर के आगे तीन बार, डेविड वीस के आगे एक बार। मार्को यानसन की फोटो कहीं छुप गई है मुझे लगता है, या मैंने इंटरनेट की वजह से, तो उसको अवॉइड करिए। एरन फेंजीको ने एक बार आउट किया है। वहीं दोस्तों मैं बात करूँ फाफ डु प्लेसी की, तो भाई ये मार्को यानसन पे एक बार आउट हुए हैं। मैच भी मुझे याद है आईपीएल का मैच था, RCB versus Sunrisers, same match में कोहली को भी आउट किया था यानसन ने और अनुज रावत को भी। रीजा हेंड्रिक्स बाटमैन के आगे आउट है, मोइन अली मार्करम पे दो बार आउट है, left hander versus off spinner. Louis du Plooy Jansen पे दो बार आउट है, साइमन हार्मर पे एक बार। साइमन हार्मर काफ़ी एक्सपीरियंस है, उन्होंने मोइन अली को भी एक ना एक बार आउट किया है, आपने देखा मैचअप में। फरेरिया मार्करम के आगे आउट हुए हैं और डेविड वीस साइमन हार्मर के आगे। ये हार्मर बहुत एक्सपीरियंस स्पिनर है दोस्तों, इंग्लैंड के लिए टी ट्वेंटी लीग्स में खेले जाते हैं। एसेक्स के लिए आपको याद होगा बहुत क्रिकेट खेले हैं, कप्तानी भी करी है शॉर्टर फॉर लॉन्गर फॉर्मेट में, जो five day four day matches रहते हैं। दोस्तों बहुत मज़ा आने वाला है। पहले तो मैं आपको बताऊंगा, अगर आप Exchange22 पे नहीं हैं तो आप काफ़ी एक अच्छी ऐप मिस कर रहे हैं जो करती है यूज़र्स की केयर और काफ़ी अच्छे आपको ऑफर्स भी देती है और बहुत अच्छी विनिंग के मौके भी देती है। अगर आपको मुझ पर यकीन नहीं है तो मैं आपको अपने कल के कबड्डी के मैच के रिजल्ट दिखाना चाहूँगा। ये मेरा कबड्डी मैच का रिजल्ट है जहाँ मैंने आठ हज़ार का मुनाफा किया, छः हज़ार से चौदह हज़ार कन्वर्ट किए, और ये उससे पिछला मैच का रिजल्ट है जहाँ नौ हज़ार से तैंतीस हज़ार किए, चौबीस हज़ार का मुनाफा किया। यही काम आप क्रिकेट में भी कर सकते हैं। मज़े की बात यह है कि यार trading series wise already launch हो चुका है South Africa T twenty league का, लेकिन मैं इस वीडियो में जो बात करूंगा वो करूंगा नो लॉस लीग की, यानी कैसे आप बिना पैसे लगाए भी अच्छा कर सकते हैं। तो पहले तो आप क्या करो, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड कर लो, कोड है फोरकास्ट, आप में से मैक्सिमम लोग ऑलरेडी कर ही चुके हैं, नहीं किया तो आप ये ज़रूर करके रखेंगे। फिफ्टी रुपीज़ के वाई सी पे मिलता था, वो अब हंड्रेड मिल रहा है, हंड्रेड रुपीज़ के वाई सी आपको करते ही मिल जाएगा, ठीक है। अब आप, और वो फुल्ली यूजेबल है। अब आप यहाँ देखेंगे मोर सेक्शन पे जाएंगे, मोर सेक्शन पे आपको जाना है एफ ए क्यूज़ पे, यानी फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। यहाँ पे जाने के बाद आप जाएंगे कौन से सेक्शन में भैया, क्रिकेट सेक्शन में जाएंगे, थोड़ा सा नीचे जाएंगे और यहाँ नो लॉस लीग के रूल पढ़ेंगे। बेसिकली आपको इसमें आपकी इन्वेस्टमेंट रिटर्न मिल जाएगी, लेकिन इसके कुछ रूल्स हैं, वो रूल्स आपको ध्यान रखने हैं।
अगर आप चाहते हैं कि आप खेलें भी और आपको लॉस का डर ही ना रहे, इसलिए इसका नाम है नो लॉस लीग, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये छोटे इन्वेस्टर्स को देख के स्पेशली किया जाता है और एक प्रमोशन के लिए कि आप लोग सीख पाएँ खेलना कैसे है। अब जैसे 25 मैच है तो 25 के 25 मैच में आपको मिनिमम सौ रुपये लगाने हैं, ठीक है। मिनिमम सौ रुपये आप लगाएंगे, टोटल हो गए पच्चीस सौ रुपये, ठीक है। इसके ये ध्यान रखना, एक्सक्लूसिव ऑफ प्लेटफॉर्म फ़ी है, यानी सौ रुपये और प्लेटफॉर्म फ़ी आपको लगानी है मिनिमम, आप सौ से ज़्यादा भी लगा सकते हैं। अगर मान लो पच्चीस सौ रुपये आपने लगाए और आपने पैंतीस सौ रुपये कमा लिए, फिर तो आप प्रॉफिट में हैं, कोई दिक्कत ही नहीं है, हज़ार रुपये पहले ही मुनाफा है, तो मज़े तो आपके हो ही गए। लेकिन अगर आपने पच्चीस सौ लगाए और मान लो आपके केवल हज़ार वापस आए, आपका पंद्रह सौ लॉस हो गया, तो आपको कोई टेंशन नहीं लेनी, आपका जितना लॉस है वो कंपनी आपको पे करेगी अप टू पच्चीस सौ। मान लो आपने पैंतीस सौ लगाए और आपका पैंतीस सौ से पैंतीस सौ पूरा लॉस हो गया, फिर आपको केवल पच्चीस सौ ही मिलेंगे, बट आप इतना ख़राब तो नहीं खेलेंगे कि पैंतीस सौ ही लॉस कर जाए। Basically up to twenty five hundred rupees, पच्चीस सौ की सीमा तक जितना भी आपका लॉस हुआ है वो आपको कंपनी इस टूर्नामेंट के ख़त्म होते ही पे कर देगा। कंडीशंस बस इतनी है कि आपको 21 मैच एटलीस्ट खेलने हैं लीग वाले, 25 मैच जो 30 के करीब मैच हैं, मुझे कहना चाहिए 30 लीग स्टेज मैच में से एटलीस्ट 21 आपको खेलने हैं, ठीक है। ये लिखा हुआ है any 21 league matches out of the 30। बाकी qualifier one eliminator, qualifier two final आपको खेलना है। यदि किसी में बारिश आ जाती है तो वो आपकी गलती नहीं मानी जाएगी, आप बाकी के तीन खेल लेंगे तो भी आप एलिजिबल रहेंगे, तब भी आपको वापसी आपके पैसों की मिल जाएगी। यही अगर आप सौ नहीं पाँच सौ रुपये लगाना चाहते हैं तो आपको सात हज़ार तक का लॉस कवर मिल जाएगा। यही आप इन सब मैचेस में 21 के 21 मैच में प्लस चारों फाइनल स्टेजेस के मैच में जो लीग स्टेज के बाद होते हैं हज़ार रुपये लगाते हैं तो आपको बारह हज़ार का यहाँ पे लॉस कवर मिल जाएगा, जो कि बहुत अच्छा है। आप इजीली खेलेंगे तो रेगुलर बेसिस पे आप विन कर जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नो लॉस लीग अगर आपको नहीं पता, सिंपल भाषा में आपका पैसा आपको रिफंड आ जाएगा up to the limit like twenty five hundred, seven thousand यहाँ पे थी और यहाँ पे बारह हज़ार। अगर आप हज़ार पर मैच कर रहे हैं, पाँच सौ कर रहे हैं या सौ कर रहे हैं, मेरे को लगता है ये सौ वाला बहुत अच्छा है अगर आप नए हैं तो आपको सीखने को भी मिलेगा और लॉस का तो चांस ही नहीं है। आज के मैच की कुछ पिक्स आपको अपनी दिखा देता हूँ। मैंने इसमें जो पिक्स करी हैं उसमें मेरे पास एक दो अच्छी ऑप्शंस थी, जैसे मेरे को लियाम डॉसन के दो शेयर अच्छे लगे। इवन आप यहाँ पे चाहें तो रीजा हेंड्रिक्स को बैक कर सकते हैं, चौंतीस में ख़राब नहीं है। मैंने गेरल्ड कोइट्जी को किया, रोमारियो शेफर्ड को आई थिंक मैंने चौंतीस में किया था, फरेरिया को तीस में किया, क्योंकि मुझे लगता है शायद फरेरिया विकेट कीपिंग भी कर जाएँ। दोस्तों जब आप टीम सेलेक्ट करने आएंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में स्टब्स, रोजिंगटन और यहाँ पे हरमन पाएंगे। जब यहाँ पे मैं आपको बताऊं रोजिंगटन ओपनिंग करेंगे विकेट कीपिंग भी, तो फिर वही अच्छी चॉइस बन जाते हैं। ट्रिस्टन स्टब्स अगर मिडिल ऑर्डर में आते हैं विकेट कीपिंग नहीं करते तो बेहतर चॉइस रोसिंगटन रहेंगे। लेकिन Stubbs is one of the upcoming players जो कि बहुत तगड़ा खेलते हैं, इवन आईपीएल में if I am right Delhi के लिए सिलेक्ट हुए हैं इस बार, इससे पहले मुंबई में थे। देन यहाँ जो हरमन है काफ़ी अच्छे अंडर नाइनटीन से प्लेयर आए हैं, यंग प्लेयर हैं, बट I don't think कि शायद इनको विकेट कीपिंग करवाई जाए। हो सकता है कि मे बी डोनोवन फरेरिया जो आपको अगले सेक्शंस में मिल रहे हैं यहाँ कहीं छुपे बैठे हैं, विकेट कीपिंग करते आपको दिख जाए, क्योंकि वार्म अप मैच में भी इन्होंने विकेट कीपिंग करी।
तो यहाँ से मैं सेफ गया हूँ विकेट कीपर और ओपनर को लेकर रोजिंगटन, लेकिन अगर इसमें कोई चेंज होता है यानी कि स्टब्स अगर विकेट कीपिंग कर रहे हैं तो हो सकता है मेरे विकेट कीपर चेंज हो जाए, क्योंकि बेहतर बैटर मुझे स्टब्स लगते हैं, लेकिन बल्लेबाजी क्रम टी ट्वेंटी में रोजिंगटन का ओपनर है, स्टब्स का बतौर फिनिशर। अगर मैं बल्लेबाजी पे आऊँ मुझे फाफ जरूर चाहिए, ओपनर प्लेयर है, साउथ अफ्रीका में क्या हर जगह खेलने का एक्सपीरियंस है, इस वजह से मैं इनको ज़रूर पिक करूँगा। इनके ओपनिंग पार्टनर रीजा हेंड्रिक्स का भी फॉर्म अच्छा है, दोनों ओपनिंग पार्टनर्स को मैं टीम में रख के चल रहा हूँ। अब हो सकता है सनराइज ईस्टर्न केप के लिए डेविड मलान ओपनिंग पे हैं, जो कि ताबड़तोड़ खिलाड़ी हैं, अपनी विकेट संभाल के भी खेलते हैं, तो वन ऑफ दोज प्लेयर्स जो टी ट्वेंटी क्रिकेट में ज़्यादातर आपको रन्स देते हैं, इसीलिए इनको रख रहा हूँ। सरल अरवी अच्छे प्लेयर हैं, वार्म अप में भी डिसेंट खेले, बट मैं टीम में नहीं रखूंगा। इवन मैं बवूमा को नहीं रख रहा, हालांकि ऑफकोर्स नेशनल टीम के कैप्टनसी कर चुके हैं वर्ल्ड कप में, बट आई रियली डाउट यहाँ पे क्या करेंगे। लुइस डिप्लॉय वन डाउन पे आके लास्ट ईयर इसने बहुत अच्छी नॉक्स खेली थी, वन डाउन या टू डाउन था, बट ये खिलाड़ी काफ़ी ज़्यादा फेमस हो चुका है बिकॉज इनकी स्ट्रॉन्ग हिटिंग एबिलिटी, इनकी फ्लुएंसी के लिए ये जाने जाते हैं। इंग्लिश में आपने इनको डर्बीशायर के लिए भी खेलते देखा है इंग्लिश टी ट्वेंटी लीग में। टॉम एबेल अगेन इंग्लैंड के प्लेयर हैं, इंग्लिश टी ट्वेंटी लीग में खेलते हैं, फॉर्म भी डिसेंट है, बट वेन मार्टसन भी इवन इंग्लैंड के प्लेयर हैं, बट आई डोंट थिंक कि इतना मैं इन पर ध्यान देने वाला हूँ अनलेस ये ओपनिंग करके जाएँ वेन मार्टसन। देन हमेन है, लास्ट ईयर डिसेंट भी खेले थे बट जगह नहीं दे पाऊंगा, और मैं यहाँ पे मकानिया को भी जगह नहीं दे पाऊंगा। अगर मैं ऑलराउंडर्स पे आऊँ, मार्को यानसन मुझे चाहिए, very strong left armer who can bat as well. Aiden Markram off spinner who can bat and bat brilliantly, bowling कम बल्लेबाजी ज़्यादा, लेकिन ये अपनी कप्तानी में हो सकता है बॉलिंग भी कर जाएं। Moeen Ali off spin plus बल्लेबाजी, एलिगेंट लेफ्ट हैंड बल्लेबाज जो कि ऑफ स्पिन भी करते हैं। रोमारियो शेफर्ड फास्ट बॉलिंग करते हैं, डेथ में भी आ जाते हैं और हार्ड हिटर हैं। अब एक बंदा जो डिफरेंशियल हो सकता है वो है डोनोवन फरेरिया, ये थोड़ी बहुत हो सकता है विकेट कीपिंग भी कर जाएं, बढ़िया बल्लेबाजी भी, और ज़रूरत पड़ने पे ऑफ स्पिन भी इन्होंने किया हुआ है ये लास्ट ईयर, ठीक है। तो ये चीज़ देख के चलना। और रिसेंटली इन्होंने बॉलिंग काफ़ी इंप्रूव भी करी है अपनी, राजस्थान रॉयल्स से भी ये अपनी प्लाई करेंगे ट्रेड इस आईपीएल में। लियाम डॉसन है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, जो कि अच्छे बल्लेबाज भी हैं, बट इनकी बॉलिंग से ज़्यादा ये जाने जाते हैं, विकेट टेकर हैं, काफ़ी स्मार्ट बॉलर हैं। डेविड वीज बतौर मीडियम पेसर हम सब इनको जानते हैं, बतौर फिनिशर हम सब इनको जानते हैं क्योंकि ये काफ़ी फेमस प्लेयर हैं, पहले साउथ अफ्रीका में खेलते थे, अब नामीबिया के इंटरनेशनल मेन स्टार है। देन बायर स्वैनपुल है जो कि नए प्लेयर हैं, अच्छे ऑलराउंडर हैं। अगर आपको ध्यान हो तो ये छोटी लीग्स में खेला करते थे साउथ अफ्रीका की लीग टू में और बहुत बढ़िया परफॉर्म करते थे। अब इस स्टेज पे आ गए हैं कि इनको इवन यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया गया है। पैट्रिक क्रूगर को ज़्यादा बल्लेबाजी के तौर पे देखना, कुछ पार्ट टाइम गेंदबाजी करते हैं बट ज़्यादा बॉलिंग पे ध्यान मत देखना, और नॉर्मली प्लेयर है, मैं ज़्यादा ट्राई नहीं करूँगा। सिमेलाने का ऐसा कुछ मुझे स्टैट्स बढ़िया नहीं दिखा, लेकिन अगर किसी का मुझे बढ़िया लगा तो वो थे गैलियम। इनकी बहुत अच्छी ऑलराउंड स्किल्स थी दोनों बैट और बॉल से। बैटिंग में हार्ड हिटर है लेकिन बॉलिंग में रेगुलर ओवर करते हैं। बैटिंग में रोज चले ना चले लेकिन बॉलिंग में अच्छा काम करते हैं जनरली। तो गैलियम को आप जरूर ट्राई कर सकते हो अगर खेलते हैं तो। ये डिफरेंशियल का वर्क कर जाएंगे क्योंकि गैलियम का महज एक परसेंट भी सिलेक्शन नहीं है, महज आधा परसेंट भी सिलेक्शन नहीं है, और अच्छे खासे पैसे भी लेकर आ रहे हैं इस बार।
बॉलिंग में गैरल्ड कोएट्जी मुझे चाहिए, अच्छे प्लेयर हैं, विकेट टेकर है रेगुलर बेस पे। मुझे नेंद्रे बर्गर चाहिए जो कि जोबर्ग सुपर किंग के लिए इस बार फास्ट बॉलिंग करेंगे, स्टार्ट में भी कुछ और करेंगे, डेथ में भी आ सकते हैं। देन लिजार्ड विलियम्स भी एक विकल्प है, लेकिन मैं सब जोबर्ग सुपर किंग के बॉलर नहीं ले रहा हूँ, मुझे दूसरी टीम का भी चाहिए। इमरान तहीर भी एक ऑप्शन है उनकी टीम से, लेकिन देन अगेन दूसरी टीम का चाहिए। Sisanda Magala not available, Simon Harmer off spinner है, ले सकते हो। डैनी वोराल हैं, ओवरसीज ऑस्ट्रेलिया के बॉलर ले सकते हो। इनके लास्ट टाइम के ओटनील बार्टमैन डेथ बॉलर ले सकते हो, अच्छे हैं। जाहिर खान ने अभी वार्म अप मैच में तीन विकेट निकाली, ट्राई कर सकते हो। फेंजीगो हैं, अच्छी फॉर्म में हैं। सैम कुक हैं, अच्छे बॉलर हैं, खेलने के चांस थोड़े कम है, वैसे एसएक्स से खेलते हैं डोमेस्टिकली इंग्लिश टी ट्वेंटी में। आयबुलेला ग्युमाने नहीं खेलेंगे, सेलेब सकेला के खेलने के चांसेस कम है, वैसे लास्ट ईयर ये इंजर्ड हो गए थे, मुझे याद है, तब भी थे इनकी टीम में, बट इंजर्ड हो गए थे। काइल सिमंड्स अगेन एक स्पिनर, बट खेलने के चांसेस थोड़े कम है। मैं यहाँ गया हूँ ओवरसीज बॉलर डैनी वोराल को लेके। तो ये बनती है दोस्तों मेरी टीम। इसमें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी तो मेरी काफ़ी हद तक श्योर है, लेकिन टीम में मेरी बदलाव हो सकता है। कैप्टनसी मैंने अपनी जो दी है दोस्तों एडन मार्करम को दी है, वाइस कैप्टनसी दी है यानसेन को, लेकिन मैं टीम में चेंज कर सकता हूँ और सीवीसी रिवर्स कर सकता हूँ depending on toss and situation. तो ये थी मेरी टीम, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी। बाकी मिलते हैं जल्दी अगली वीडियो में फुल्ली फ्लेजेड कमबैक के साथ, जल्दी ही आऊँगा आपके पास।